हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल हैस्टेक क्रियेटिव आर्थी पोरवाल दोस्तों अभी अभी एक बहुत बड़ी न्यूज आई है जेई मेंस और नी 2021 एक्जाम को लेकर बहुत इंपोर्टन इंफॉर्मेशन है पोस्ट पॉन्मेंट को लेकर तो सभी बच्चे पू कर दिया गया है एक महीने के लिए नई डेट शीट रिलीज कर दी गई है नीट के बच्चे बहुत परशान है बार-बार पूछ रहे हैं क्या मैं नीट का एक्जाम पोस्टपोन होगा फिर से तो मैं आपको बता दू नीट की जो डेट आई है बारा सप्टमबर वह बहुत सोच समझ के रखी गई है लेकिन इसी सिचुएशन को समझने के लिए क्योंकि आपको बता दू कि इंडिया टुडे जो की इतना बड़ा निउस्पेपर है वहां से रिपोर्ट आई है इंडिया न्यूस की भी और कई न्यूस चैनल से कई साइंटेस्ट ने भी ये के रिपोर्ट दिए कि कोविट की जो थर्ड्र मेव है वो अगस्त में आ रही है अगस्त लास्ट में आ रही है तो अगर अगस्त के लास्टलीग में पड़ाई करिए रूटीन मनाये फिर जो होगा situation के according देखा जाएगा यही जेई मेंस के बच्चों को भी मैंने बताया था कि जेई मेंस का exam postpone हो सकता है लेकिन आप पढ़ाई करते रहें और end time पर NTA और हमारा सिक्षा मंत्राला कुछ भी कर सकता है तो अगर कोई डेट ऐसी चेंज होती है तो आपको तभी सब्टमबर में ही पता चलेगी अभी अगस्त में आपको कोई भी information postponement से related नहीं मिलेगी तो आप पढ़ाई करते रहें एक सब्टमबर के बाद जैसे situation होगी उसके according आपका exam 12 सब्टमबर को होगा और अगर situation बहुत ज़्यदा खराब हुई तो exam आपका postpon हो सकता है क्योंकि आप सभी को पता है कि हमारे प्रधान मंत्री नरेग मोदी जी बच्चों की सुरक्षा सर्वोपरी रखते हैं जैसे कि उन्होंने जब 12th मेरे पास जिसमें लिखा था इंडोनेशिया में बहुत ज्यादा कोविड फैल रहा है तो उसी के कारण इंडिया में आते देड़ लगेगी और बोला भी गया है तो आप लोग परशान मतों यह सिर्फ पढ़ाई करिए को इन्फॉर्मेशन लेटेस अब्डेट होगा मेरे चैनल के माध्यम से सबसे पहले आपको मिल जाएगा थैंक यू